तो जैसे लास्ट वीक में हमें कुछ ज़्यादा बढ़िया कंटेंट देखने को नहीं मिला था और जो बढ़िया कंटेंट रिलीज हुआ भी था वो बढ़िया नहीं निकला, लेकिन इस हफ्ते में कंटेंट की भरमार लगने वाली है और उनमें से चुनिंदा कंटेंट कुछ बढ़िया भी होने वाला है, जिन सभी के बारे में ही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। Lockdown Entertainment को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी Instagram पे तो अपडेट्स के बॉम्ब फोड़ता ही रहता हूँ, जिसको भी फॉलो जरूर कर लें। जिसमें सबसे पहले बात कर लूँ, अभी कुछ देखने के लिए बढ़िया कंटेंट अवेलेबल हो चुका है, जिसमें सबसे पहले है netflix पे रिलीज हुई एक बढ़िया crime mystery thriller Hindi web series Gangs of Oslo, जो ओरिजिनल नॉर्वे की वेब सीरीज है और कहानी गैंगस्टर्स की होने वाली है। जब एक पुलिस वाले का बुरा पास्ट उसके सामने आ खड़ा हो जाता है, जब उसे पता चलता है कि उसके सामने एक बुरा गैंगस्टर उसका ही एक बचपन का फ्रेंड होने वाला है, तो उसके बाद वो अपने फर्ज को चुनने वाला है या फिर दोस्ती को, जिसकी कहानी को ही हमें ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ दिखाया जाएगा इस वेब सीरीज में, जो अभी netflix के ott platform पे ओरिजिनल हिंदी डब में देखने के लिए अवेलेबल हो चुकी है। इसके बाद है एक और 18 plus adult romantic crime mystery thriller movie Wife Like, जिसे काफी टाइम पहले ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही रिलीज किया गया था। अभी ये मूवी ओरिजिनल हिंदी डब में netflix के ott platform पे ओरिजिनल में देखने के लिए अवेलेबल हो चुकी है, जिसकी कहानी हमारे फ्यूचर की होने वाली है, जब ऐसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि ह्यूमन की डेड बॉडी को फिर से जिंदा किया जा सकता है और उसकी ही यादों को फिर से नए तरीके से बनाया जा सकता है। लेकिन हर टेक्नोलॉजी का मिस यूज भी होता है, जो भी क्राइम मिस्ट्री और थ्रिल के साथ इस कहानी में दिखाया जाता है। जो मूवी अभी ओरिजिनल हिंदी डब में देखने के लिए अवेलेबल हो चुकी है और हाँ वाली मूवी है। इसके बाद netflix के ott platform पे आज मीन्स के 12 सितंबर को रिलीज होने वाली एक नई reality TV show series Glow Up. अगर आपको मेकअप आर्टिस्ट बनना है या फिर कुछ ऐसा ही देखना पसंद है तो आज के दिन में netflix पे रिलीज होने वाली है मेकअप आर्टिस्ट को लेके एक कंपटीशन वाली रियलिटी टीवी शो सीरीज, जिसमें हमें कुछ टॉप के मेकअप आर्टिस्ट देखने को मिलने वाले हैं जो अपना जलवा दिखाने वाले हैं इस सीरीज में। और अभी आज दोपहर से ही ये सीरीज ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही netflix के ott platform पर देखने के लिए अवेलेबल होने वाली है। इसके बाद कुछ टाइम पहले ही थिएटर्स में रिलीज हुई हॉलीवुड की horror mystery thriller movie Talk to Me, जिसने थिएटर्स में तो काफी धमाल मचाया था इसकी यूनिक सी कहानी के साथ। मतलब कि कहानी बाकी हॉरर मूवी से थोड़ी सी हटके थी, जिसके चलते ही इस मूवी को काफी पसंद भी किया गया और काफी बढ़िया रिव्यू भी मिले। जो मूवी अभी आज से ही वीडियो ऑन डिमांड पे देखने के लिए अवेलेबल हो चुकी है, मेरा मतलब कि रेंटल बेसिस पे। लेकिन अभी ये मूवी ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही देखने के लिए अवेलेबल हुई है, लेकिन इसी मंथ में हमें हिंदी डब में भी देखने को मिल जाएगी, जिसके बारे में जब भी कुछ कंफर्म पता चलेगा मैं आपको जरूर अपडेट करता ही रहूंगा टाइम टू टाइम, जिसके लिए मुझे Instagram और यूट्यूब पे फॉलो करना ना भूलें। इसके बाद अभी कुछ टाइम पहले ही थिएटर्स में रिलीज हुई एक बड़ी और दुनिया भर में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली में से एक मूवी बार्बी, जिसे भी अभी आज से ही वीडियो ऑन डिमांड पे रिलीज किया जाने वाला है और वो भी ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही, जो अभी इंग्लिश लैंग्वेज में देखने के लिए अवेलेबल हो चुकी है और इसी मंथ में हमें हिंदी डब में भी देखने को मिलने वाली है, जिसकी रिलीज डेट अभी कंफर्म तो नहीं हुई है, बट हमें थर्ड से फोर्थ वीक में देखने को मिल जाएगी और इसी मंथ में। इसके बाद है netflix के ott platform पे हिंदी डब में रिलीज होने वाली एक नई crime mystery thriller web series Freestyle, जिसमें हमें एक ऐसे बंदे की कहानी देखने को मिलेगी जिसका सपना होता है रैप स्टार बनने का, लेकिन वो पैसों की तंगी के चलते क्राइम की दुनिया में घुसने के लिए मजबूर हो जाता है। बाकी उसके बाद उसके साथ क्या क्या होता है और कैसे उसकी जिंदगी ट्विस्ट एंड टर्न्स लेते हुए आगे बढ़ती है, वही हमें क्राइम मिस्ट्री और थ्रिल के साथ दिखाया जाने वाला है इस सीरीज में, जो अभी कल से मीन्स के तेरह सितंबर से netflix के ott platform पर देखने के लिए अवेलेबल होने वाली है।
इसके बाद netflix के ही ott platform पर रिलीज होने वाली एक नई true documentary series class act, जिसमें हमें एक ऐसे बंदे की सच्ची कहानी दिखाई जाने वाली है जो अचानक से उसकी पूरी कंट्री में पॉपुलर हो गया था और एक सेलिब्रिटी बन गया था, लेकिन पर्दे के पीछे का सच कुछ और ही था जिसने उसके पूरे देश को शॉक कर दिया था। तो क्या थी उसकी कहानी और क्या था वो सच, वही हमें इस डॉक्यूमेंट्री सीरीज में दिखाया जाने वाला है, जो कल से मीन्स के तेरह सितंबर से ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही netflix के ott platform पर देखने के लिए अवेलेबल हो जाएगी। इसके बाद है एक और डॉक्यूमेंट्री सीरीज रेसलर्स, जिसे भी अभी कल से ही मीन्स के तेरह सितंबर से netflix के ott platform पे ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही रिलीज किया जाने वाला है, जिसमें हमें रेसलर्स की जिंदगी को दिखाया जाएगा और कैसे बिहाइंड द सीन वो अपनी प्रेपरेशन करते हैं और कैसी होती है उनकी जिंदगी, वही हमें रियल फुटेज के साथ दिखाया जाएगा इस वेब सीरीज में। इसके बाद है कल के दिन में ही netflix पे रिलीज होने वाली एक बढ़िया war thriller history documentary series Ordinary Man, जिसे अभी 13 सितंबर से ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही netflix के ott platform पे रिलीज किया जाएगा, जिसकी कहानी हमें वर्ल्ड वॉर के टाइम की दिखाई जाने वाली है, जब कुछ नॉर्मल जर्मन लोग कैसे बेरहम नाजी की फौज में भर्ती हो गए और कितनों की जान ली उन्होंने, वही हमें इस डॉक्यूमेंट्री सीरीज में दिखाया जाएगा, जिसमें असली फुटेज भी देखने को मिलेंगी। ये भी एक बढ़िया रिकमेंडेड वेब सीरीज होने वाली है, जिसे मिस तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसके बाद है डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ott platform पर रिलीज होने वाली एक नई Hindi dub animation adventure comedy drama movie Elemental, जिसे अभी कुछ टाइम पहले ही थिएटर्स में रिलीज किया गया था और थिएटर्स में इस मूवी को काफी पसंद भी किया गया, जो अभी हमें कल से मीन्स के तेरह सितंबर से डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ott platform पर इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी रिलीज होते हुए देखने वाली है। अगर आपको कोरियन ड्रामास देखना पसंद है तो आपके लिए कल के दिन में रिलीज होने वाली है एक नई Korean drama web series the kidnapping days, जो एक romantic suspense comedy drama web series होने वाली है, जो अभी कल से ही अमेजॉन मिनी टीवी पे देखने के लिए अवेलेबल हो जाएगी बिल्कुल फ्री में ही, और बहुत ज्यादा चांस है कि हमें हिंदी डब में भी देखने को मिल जाए। हालांकि अभी तक इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट तो नहीं हुई है, बट बहुत ज्यादा चांस है कि हिंदी डब में भी हमें देखने को मिल जाए। इसके बाद एक और romantic drama series lucky romance, जिसे भी अभी कल से ही अमेजॉन मिनी टीवी पे ही रिलीज किया जाने वाला है और इस सीरीज को तो हिंदी डब में भी रिलीज किया जाएगा, जिसकी हिंदी डबिंग की ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी कर दी गई है, जिसमें भी हमें एक रोमांटिक कहानी सस्पेंस और कॉमेडी के साथ देखने को मिलने वाली है। इसके बाद है इस हफ्ते की सबसे बड़ी रिलीज एक नई Hindi crime mystery thriller web series Bambai Meri Jaan, जिसे अभी 14 सितंबर से मीन्स के इस थर्सडे से amazon prime के ott platform पे हिंदी के साथ साथ बाकी और कई लैंग्वेजेस में भी एक साथ ही रिलीज किया जाने वाला है, जिसमें हमें मुंबई के कुछ बड़े बड़े गैंगस्टर्स की कहानी देखने को मिलने वाली है। तो कैसी रहती है और कितने ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं इस सीरीज में, वो तो देखने के बाद ही पता चलेगा, जो अभी इस थर्सडे से देखने के लिए अवेलेबल हो जाएगी amazon prime के ott platform पे, जिसमें हमें मुंबई की कहानी दिखाई जाएगी जब मुंबई मुंबई ना होकर बॉम्बे होता था और बड़े बड़े गैंगस्टर्स कैसे पैदा हुए वहां पे, वही कहानी पूरी डिटेल में दिखाई जाएगी इस सीरीज में। इसके बाद है netflix के ott platform पे रिलीज होने वाली एक नई Hindi dub Mexican crime mystery thriller web series Thursday's Widows, जो एक लिमिटेड वेब सीरीज होने वाली है, मतलब कि उसकी कहानी को इसी सीजन में खत्म कर दिया जाएगा, जिसमें हमें कहानी टेरेसा की देखने को मिलने वाली है, जो एक बड़े डीलक्स एरिया में रहती है, मतलब कि एक रिच एरिया में जहाँ पे सभी अमीर लोग रहते हैं और वहाँ पे अभी उसके पति और उसके दो फ्रेंड्स की मौत हो जाती है, जिसके बाद एक बड़ी इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है जिसमें उनके उस लेविश एरिया के कुछ बड़े और खतरनाक राज निकल के सामने आने वाले हैं। बाकी क्या होता है वो तो इस सीरीज को देखने के बाद ही पता चलेगा, जो अभी चौदह सितंबर से netflix के ott platform पे इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी देखने के लिए अवेलेबल हो जाएगी। इसके बाद है netflix पे ही रिलीज होने वाली एक नई 18 plus adult movie the art of seduction, जिसे भी अभी 14 सितंबर से ही netflix के ott platform पे रिलीज किया जाने वाला है और इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी देखने को मिलेगी, जिसमें हमें एक उहुं आहा वाली कहानी देखने को मिलेगी, जिसमें क्राइम, सस्पेंस और मिस्ट्री के साथ उहुं आहा भी बहुत सारा होने वाला है। इसके बाद है netflix पे ही रिलीज होने वाली एक नई Japanese fantasy adventure comedy mystery thriller movie once upon a crime, जिसे भी अभी इस थर्सडे मींस के 14 सितंबर से netflix के ott platform पे जापानीज एंड इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी रिलीज किया जाने वाला है, जिसकी कहानी एडवेंचर भरी होने वाली है, जिसकी कहानी एक रेड राइडिंग हुड नाम की लड़की की होने वाली है जो अभी एक नई मिस्ट्री में फंसने वाली है और उसे वो मिस्ट्री सॉल्व करनी होगी उस दिन की रात आने से पहले पहले। इसके बाद है 2023 की साउथ की कुछ टाइम पहले थिएटर्स में रिलीज हुई मूवी Ramabanam, जो एक एक्शन मिस्ट्री थ्रिलर मूवी है, जिसे कुछ टाइम पहले ही थिएटर में रिलीज किया गया था और अभी ये मूवी 14 सितंबर से netflix के ott platform पे देखने को मिलने वाली है, जिसे netflix पे तो ओनली साउथ की लैंग्वेजेस में ही रिलीज किया जाने वाला है, लेकिन जल्द ही हमें हिंदी डब में भी देखने को मिलने वाली है, जिसकी भी हिंदी डबिंग की रिलीज डेट कंफर्म हो चुकी है, जो अभी हमें एक अक्टूबर से सोनी मैक्स के टीवी चैनल पर टीवी प्रीमियर होते हुए देखने वाली है हिंदी डब में। इसके बाद है हिंदी डब में रिलीज होने वाली एक नई animation adventure comedy drama movie Barbie magic, जिसे भी अभी 14 सितंबर से ही netflix के ott platform पे इंग्लिश के साथ साथ हिंदी डब में भी रिलीज किया जाने वाला है, जिसमें भी हमें एनिमेशन की एडवेंचर भरी कहानी देखने को मिलने वाली है, जो स्पेशली बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी और बाकी ऊपर से हिंदी डब में भी होने वाली है। अगर आपको जू या फिर वाइल्ड लाइफ देखना पसंद है तो netflix की ओर से एक नई लाइव रियलिटी शो सीरीज शुरू की गई है, जिसका नाम है बेबी गोरिल्ला लाइव, जिसको हर थर्सडे के दिन साढ़े सात बजे लाइव किया जाता है और हमें एक बेबी गोरिल्ला को लाइव देखने को मिलता है। तो कैसे और क्या क्या करता है वही हमें बहुत सारे कैमरास के साथ लाइव दिखाया जाता है उसी जू में। तो ये थी आज की लिस्ट। बाकी इस फ्राइडे को और भी बढ़िया कंटेंट आने वाला है, जिसके बारे में मैं परसों वाली वीडियो में बताता हूँ, मीन्स के थर्सडे वाली वीडियो में। तो उसके लिए Lockdown Entertainment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही और भी डेली की डेली अपडेट्स लेते रहने के लिए आप मुझे Instagram account Lockdown.Entertainment33 पे फॉलो करते रहें, जहां पे मैं रोज के रोज अपडेट देता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखें और बुरी सोच वाले लोगों से दूरी बनाए रखें। Tata, bye bye.